Hello everyone, welcome back to our channel. आज हम पढ़ रहे हैं bcom 3rd sem का Business Law का first unit indian contract act. उसमें भी हम पढ़ रहे हैं आज what is consideration. तो Consideration मतलब समथिंग इन रिटर्न। जैसे और एक टर्म दिया गया है क्विड प्रो क्यो। इसकी डेफिनेशन है according to section two D, when at the desire of the promisor, the promisee or any other person has done or abstained from doing or does or abstains from doing or promises to do or to abstain from doing something, such act or abstinence or promise is called a consideration for the promise. जब, जब भी हम कोई कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो उसमें हमें कुछ देने की बात या ना देने की बात करनी होती है और वही हमारा जो, अ, जो प्रॉमिस रहता है या फिर जो, जो भी हम Consideration देते हैं समथिंग इन रिटर्न, तो उसे Consideration कहा जाता है। या तो हम उसमें कुछ देने की बात करते हैं या फिर ना देने की बात करते हैं। जैसे अगर मैं आपको बोलूं कि मैं आपको दस हज़ार रुपये दूंगी पर आप उसके बदले मेरे ऊपर केस मत करिए, तो केस ना करना ये Consideration हो गया मेरे लिए, और मैं जितने रुपए आपको दूंगी दस हज़ार रुपये, तो वो Consideration हो गया मेरे तरफ से आपके लिए। इस प्रकार से Consideration होता है। वैलिड Consideration के लिए क्या-क्या इम्पोर्टेंट है वो देखते हैं। वैलिड Consideration के लिए Consideration बहुत इम्पोर्टेंट है। Consideration के बिना कोई भी कॉन्ट्रैक्ट वैलिड नहीं होता है। फिर Consideration is essential, Consideration काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हमने देख लिया है अभी। Consideration must move at the desire of the promisor, यानी Consideration जो है वो प्रोमिसर के, प्रोमिसर की इच्छा से होना चाहिए। Consideration प्रोमिसर को ही रिटर्न मिलना चाहिए, उसके अलावा किसी और को नहीं दे सकते आप। But consideration may move from the promisee और एनी अदर पर्सन, यानी Consideration चाहे तो प्रोमिसी के तरफ से या फिर कोई थर्ड पर्सन के तरफ से भी पे किया जा सकता है, बट वो प्रोमिसर को ही लेना पड़ता है। जैसे कि अगर आपने किसी की कार ली है, सपोज़ आपने मेरे से कार ली खरीदे हैं और मैं उसके लिए आपसे एक लाख रुपए मांग रही हूँ, बट एक लाख रुपए आप दोगे तो किसको दोगे? मैं प्रोमिसर हूँ, मुझे ही आपको एक लाख रुपए देने होंगे। ऐसा नहीं हो सकता कि आप मेरे बदले किसी और को दे दो।
बट ऐसा हो सकता है कि एक लाख आप मुझे ना दे के आपका कोई फ्रेंड हो तो वो मुझे दे दे, तो आपका भी आपके ऊपर एक लाख का कर्जा नहीं रहेगा। आपको बस उस फ्रेंड को वापस करना पड़ेगा। अपने बीच में जो भी कॉन्ट्रैक्ट था वो वहीं पे ख़त्म हो जाएगा कि आपने मुझे पैसे, आपके फ्रेंड ने मुझे पैसे दे दिए और मैंने आपको कार दे दिया, ख़त्म। तो बस यही है कि प्रॉमिसर को ही वो Consideration मिलना चाहिए, बट प्रॉमिसी या कोई और बंदा भी वो Consideration पे कर सकता है। Consideration में भी पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर, यानी Consideration जो है वो पास्ट, प्रेजेंट या फ्यूचर भी हो सकता है। पास्ट में अगर कोई काम किया है उसके लिए आप Consideration पे करना चाहते हो तो वो भी आ, वो भी सही है हमारे लॉ के हिसाब से। प्रेजेंट में तो रहता ही है और फ्यूचर के लिए भी आप कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हो। Consideration need not be adequate, यानी Consideration जो है वो एडिक्वेट यानी उतना ही अमाउंट का होना चाहिए जितना मैं आपको दे रही हूँ। जस्ट लाइक अगर मैं कार सेल कर रही हूँ आपको तो ज़रूरी नहीं है वो कार की जो वैल्यू है उसी के इक्विवेलेंट आप मुझे पैसे दोगे। अगर मैं चाहूँ तो उससे कम या उससे ज़्यादा भी मैं आपसे Consideration मांग सकती हूँ। तो इसलिए ज़रूरी नहीं है कि जितना उसकी प्राइस है उतना ही आपको देना पड़ेगा। Consideration must be lawful, consideration lawful होना चाहिए, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इलीगल रहा तो कोई भी Consideration वैलिड नहीं रहेगा और अगर वैलिड Consideration नहीं रहेगा तो कॉन्ट्रैक्ट भी वैलिड नहीं रहेगा। फिर आता है consideration must be competent. Consideration जो है वो कम्पिटेंट होना चाहिए, वो करने लायक होना चाहिए। ऐसा ना हो कि वो हम कर ही नहीं सकते, इम्पॉसिबल थिंग हो तो Consideration वैलिड नहीं रहता है। वैसे तो हमने देखा है कि बिना Consideration के कोई भी कॉन्ट्रैक्ट वैलिड नहीं होता है, बट ऐसे कुछ केसेस हैं जहाँ पे Consideration के बिना भी वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बना जा सकता है। तो वो कैसा वो कैसे कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं? तो फर्स्ट है नेचुरल लव एंड अफेक्शन या फिर ट्रस्ट। जहाँ पे ट्रस्ट या नेचुरल लव एंड अफेक्शन होता है वहाँ Consideration नहीं देखा जाता है और उसके बिना भी कॉन्ट्रैक्ट जो रहता है, एग्रीमेंट जो रहता है वो वैलिड रहता है। जैसे अगर एक हस्बैंड ने उसके वाइफ को प्रॉमिस किया है, रजिस्टर्ड एग्रीमेंट से प्रॉमिस किया है कि वो उसे इयररिंग गिफ्ट करेंगे, तो ये एग्रीमेंट वैलिड है विदाउट Consideration. वाइफ तो हस्बैंड को कुछ नहीं देगी, समथिंग इन रिटर्न नहीं देगी, फिर भी ये Consideration जो है वो वैलिड रहता है। इसके साथ ही जिसकी ड्यूटी होती है कोई काम करना, तो यहाँ पे भी Consideration के बिना वैलिड होता है। उसके बाद अगर कोई गिफ्ट या चैरिटी दे रहा है तो यहाँ पे भी Consideration के बिना वैलिड किया जाता है।
और जहाँ पे फैमिली अरेंजमेंट्स वगैरह होते हैं तो वहाँ पर भी ये एक एक्सेप्शन है Consideration के। तो ये आपको याद रखना है। और इसके बाद हम देखेंगे capacities of parties to contract. कौन से पार्टीज़ होती है जो कॉम्पिटेंट होते हैं कॉन्ट्रैक्ट के लिए। तो फर्स्ट है ऐसे लोग जो माइनर माइनर हैं। तो जो माइनर है वो कॉम्पिटेंट नहीं होते हैं कॉन्ट्रैक्ट के लिए, यानी 18 साल से कम बच्चे जो होते हैं वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकते हैं। उससे बड़े हो आप तो आप कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हो। उसके बाद आता है कि पर्सन ऑफ साउंड माइंड, मतलब अगर जो जिसका माइंड जो रहता है वो साउंड नहीं रहता है, उसके वश में नहीं रहता है, जिसको ड्रग्स लेने की आदत है या फिर जो शराब पीता है या फिर जो पागल है, तो ऐसे लोगों के साथ कॉन्ट्रैक्ट करना वैलिड नहीं होता है। इनके साथ जो इनका जो दिमाग है वो उनके कंट्रोल में नहीं रहता है, इसलिए ये जो बोलेंगे ज़रूरी नहीं है कि वो परफॉर्मेंस पूरा करेंगे, इसीलिए ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड नहीं होते हैं। इसके साथ ही जो कॉन्ट्रैक्ट जो लोग डिस्क्वालीफाइड पर्सन्स होते हैं लॉ के हिसाब से, तो उनके साथ भी कॉन्ट्रैक्ट करना वॉइड होता है। जो जैसे foreign sovereigns, ambassadors, alien enemy, insolvent लोग, तो इन सारों के साथ कॉन्ट्रैक्ट करना यानी वॉइड कॉन्ट्रैक्ट होता है।